Hello students of class 7th, मैं आपकी English teacher Aisha और आज मैं आप लोगों की आपकी English reader book से first chapter The Emperor's Three Question पढ़ाऊंगी जिसका अर्थ है राजा के तीन प्रशनों इस्टोरी शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इसी स्टोरी का एक आउट्लिक दे देती हूँ यह कहानी एक राजा की है जो अपने तीन प्रशनों के उत्तर ढून रहा है तो जब हम यह कहानी पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि उसके तीन प्रशन क्या थे उसे उनके उत्तर किस तरह से मिले और यह उत्तर पाने की उसकी जरनी कैसी रही Now let's start the chapter and students listen carefully One day it occurred to a certain imprint that if he only knew the answers of three questions he would never strain any matter एक दिन एक राजा के मन में यह विचार आता है कि यदि उसे इन तीन प्रशनों के उत्तर पता हो तो वह कभी किसी मामले में फसेगा नहीं What is the best time to do each thing? उसका पहला प्रशन होता है किसी भी कारिकों करने का सही समय क्या है Who are the most important people to work with? और वो महत्वपूरूर लोग कौन है जिनके साथ कारे करना है उसका तीसरा question होता है What is the most important thing to do at all time? वो महत्वपूरूर कारे क्या है करने के लिए किसी भी समय The emperor issued a decree throughout his kingdom announcing that whoever could answer the questions would receive a great reward वो जो राजा होता है वो अपने पूरे kingdom में सामराज इशूट जारी करना decree आदेश वो एक आदेश जारी करता है कि जो कोई भी उसके questions के answer देगा उसे एक बहुत बड़ा इनाम दिया चाहेगा Many who read the decree made their way to palace at once Each person with a different answer बहुत सारे लोग जो ये पूरे उसका आदेश जो पढ़ते हैं वो अपने अपने उत्तर लेकर महलाते हैं और हर किसी का उत्तर अलग होता है In reply to the first question पहले प्रेशन के उत्तर में One person advised that the emperor make up a through time schedule एक विक्ती कहता है पहले प्रेशन के उत्तर में उसका पहले प्रेशन जो था कि किसी भी कारे को करने का सही समय क्या है तो उसके लिए बताता है कि राजा को एक बहुत ही जो है वो time अपना schedule बना लेना चाहिए और फिर जो है Consecrating every year Day, month and year For certain tasks and then Follow the schedule to do later उसके जो schedule उसने बनाया है अब उस schedule के प्रती उसे समर्पित होना चाहिए हर घंटे, हर दिन, हर महिना, हर साल तब जो है जाकर वो और फिर राजा सक्षम होगा कि उसे क्या कार्य कब करना है Only then Could he hope to do every task at the right time और तब ही वो ऐसी आशा कर सकता है कि वो प्रतेक कार्य को सही समय पर कर पाएगा